आज के इस लेक्चर में हम जो डिफाइन करने वाले हैं वो है ministry of health and family welfare की कुछ इंपॉर्टेंट central schemes. वो ये जो आपका सेकंड लेक्चर है, फर्स्ट में देखे थे हमने वो है centrally sponsored schemes, उसकी टाइप्स देखे थे हमने, और एक रूरल डेवलपमेंट की स्कीम भी हमने डिस्कस की थी, वो ऑलरेडी हमने अपलोड किया है वीडियो, आप देख सकते हैं वो। तो ये जो है आज हम हेल्थ डिपार्टमेंट जो हेल्थ ministry है उसके अंडर जो आने वाले कुछ इम्पोर्टेंट ये स्कीम्स, जो ये पहला देखेंगे हम वो है Ayushmann Bharat. ये जो है बहुत ही बड़ी एक स्कीम है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट इंश्योरेंस स्कीम है, तो आएगा इसी के अंडर, ठीक है। तो ये जो रिकमेंड किया था हेल्थ पॉलिसी जो है यहाँ पे 2007 में, उसमें ये किया गया था किसके लिए, जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हेल्थ रिलेटेड वो अचीव करने के लिए, ठीक है। तो उसमें क्या था, जो कमिटमेंट था लीव नो वन बिहाइंड, आपको किसी को भी पीछे नहीं छोड़ना है, ठीक है, गरीब को भी साथ लेके चलना है। जैसे आपके मोदी जी कहा करते थे सबका साथ सबका विकास, तो फिर वो अलग बात है किसका साथ मिला इसको और किसका विकास हुआ वो हम डिस्कस यहाँ पे नहीं करने वाले। तो हम यहाँ पे देखेंगे ये जो एन एस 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 का डेटा जो है 90 जो 85 रूरल हाउस होल्ड्स और 82 अर्बन हाउस होल्ड्स हैं, उनको कोई भी एक्सेस नहीं है हेल्थ इंश्योरेंस पे। इंडिया लेस था किसमें, हेल्थ इंश्योरेंस में, तो इसके लिए ये बनाई गई है। एक और इफेक्ट है सेवन सेवनटीन परसेंट ऑफ इंडियन जो पॉपुलेशन है वो स्पेंड करती है अपना जो बजट है, family budget, house hold budget, वो टेन परसेंट करता है हेल्थ सर्विस पे खर्चा। जब देखिए आप जो रूरल फैमिली हैं या आपकी लोअर ग्रुप फैमिली जो होती हैं हाउस होल्ड, उसमें जब टेन परसेंट है, ये एक मेजर पोर्शन होगा इनकम का टेन परसेंट, जब वो खर्चा करेगा इस पे हेल्थ सर्विस पे, तो बचेगा क्या क्या वहाँ पे, तो उसकी जो कंजप्शन लेवल है वो लेवल डाउन हो जाएगी, उसके साथ साथ उसका लिविंग स्टैंडर्ड और ज़्यादा डाउन हो जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है टॉपिक है ये। तो आगे देखते हैं, हम देखेंगे इसमें ये जो है Ayushmann Bharat, ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है, दो चीज़ों से बनता है, ठीक है। ये जो दो स्कीम्स इसमें इंक्लूड हैं, ये जब कंपोनेंट मिलके बनाते हैं Ayushmann Bharat, ठीक है। ये नहीं होगा तो ये नहीं तो Ayushmann Bharat नहीं बनेगा। ये दो इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने हैं। पहले वेलनेस सेंटर्स आएंगे, जैसे 2018 में Govt of India ने अनाउंस करा था कि हम डेढ़ लाख वेलनेस सेंटर्स कंट्री में बनाएंगे, ठीक है, डेढ़ लाख। उसमें कैसे बनाएंगे, जो एग्जिस्टिंग प्री एग्जिस्टिंग जो थे वहाँ पे सब सेंटर्स या प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स, उनको ट्रांसफॉर्म करके या अपग्रेड करके हम ये सेंटर्स बनाएंगे या नए भी बना सकते हैं, ठीक है। तो इनमें क्या क्या जो सर्विसेज हैं वो दी जाएगी, वो है फ्री हेल्थ केयर सर्विस, जैसे आपका हो गया मैटरनल एंड चाइल्ड जो है हेल्थ सर्विसेज, और non communicable disease including free essential drugs, diagnostic services, ये आपकी सारा आएगा हेल्थ में। ये आपको ये फिगर डेढ़ लाख याद रखनी होगी, जो हैं आपको बनाने हैं इंडिया गवर्नमेंट को। यहाँ पे पीएमजे जिसको प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आपके मोदी जी रांची में 2018 में लॉन्च करके गए थे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे लार्जेस्ट हेल्थ एश्योरेंस स्कीम जो है वर्ल्ड की, इसमें क्या है आपके पाँच लाख मिल रहे हैं, ठीक है, पर फैमिली, ठीक है, पर ईयर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पाँच लाख तो मिल रहे हैं, पर फैमिली मिलेंगे, पर ईयर मिलेंगे, ठीक है। तो इसका जो है टोटल इसमें कितनी हाउस होल्ड इंडिया की आएंगे, कितनी फैमिली इसको कवर करेगा, वो करेगा दस करोड़ जो है फोर्टी सेवन सेवेंटी फोर लैक्स, ठीक है, इतना सारा। ये टोटल पॉपुलेशन कितनी होगी इसमें, वो है पचास लाख लोग इससे जो है बेनिफिट हो, बेनिफिशरी होंगे इसके पचास लोग, पचास करोड़, ठीक है। ये बनता है टोटल हिस्सा पॉपुलेशन का इंडिया का फोर्टी परसेंट। ये आपको याद रखने हैं, ये कुछ फिगर्स ये आपको कंप्लीटली याद रखने हैं। तो आगे चलते हैं, आगे देखते हैं जो ये फैक्ट यहाँ पे मैंने बोला था कि पच्चीस सितंबर था जो रांची में ये पीएम मोदी ने जो ये लॉन्च करा था, तो वहाँ पे था पच्चीस सितंबर बर्थ एनिवर्सरी ऑफ पंडित दीनदयाल, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है एग्जाम्स में। यहाँ पे आप देखते हैं जो मैंने बोला था centrally sponsored schemes किसको इम्प्लीमेंट करनी पड़ती है, वो स्टेट को करनी पड़ती है। तो सेंट्रल सेक्टर schemes वो खुद करता है सेंट्रल। ये जो है ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इसे कौन करेगा, स्टेट। मगर यहाँ पे क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है, कोई स्टेट जो है वो इसे लागू कर सकता है या अपनी मर्जी से लागू नहीं कर सकता है, ठीक है। जैसे आपकी ममता बनर्जी गवर्नमेंट जहाँ वेस्ट बंगाल में, वहाँ आपने क्या किया, ममता ने वो जो है स्कीम Ayushmann Bharat वहाँ पे इम्प्लीमेंट नहीं की, क्योंकि उसको ऑलरेडी कुछ वहाँ पे जो है आ, कुछ स्कीम हेल्थ रिलेटेड ऐसी रिलेटेड चल रही है, तो इसने ये इनकार किया ये इम्प्लीमेंट करने से। तो इसमें आपको खाली याद रखना है, ये जो फिगर्स हैं ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो उतना ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है। ये जो है आपके बेनिफिट्स ये हम आगे भी देखेंगे, ये यहाँ पे ये आपको याद रखना है। यहाँ पे प्रायोरिटी किसको दी गई है, चाहे गर्ल चाइल्ड, वुमेन और सीनियर सिटीजन्स को। तो इसमें एलिजिबल जो है पूरा इंडिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए, और इसमें कौन कौन सी डिजीज़ ट्रीट की जाएंगी, वो है ऑल प्री एग्जिस्टिंग डिजीज़, ठीक है। कोई भी डिजीज़ हो जो है वो इसमें इंक्लूड की जाएगी। यहाँ पे आप देखिए ये हैं फीचर्स, ये आपको याद रखने हैं किसी भी हालत में। World largest health assurance scheme है या इंश्योरेंस स्कीम है, पाँच लाख मिलेंगे इसको पर फैमिली पर ईयर, ठीक है। तो ये जो है प्राइवेट और पब्लिक हॉस्पिटल, यहाँ पे आपको ध्यान देना है प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो हैं वो सिर्फ वो उन प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ये जो सर्विस अवेलेबल हो जाएगी जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स गवर्नमेंट ने इसके लिए एनरोल किए होंगे या इसको रिकॉग्नाइज़ किया होगा। मतलब जो सभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स में उनमें ये जो स्कीम है ये नहीं चलेगी, ठीक है। तो ये आप यहाँ यहाँ पे ध्यान रखनी होगी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं फैमिली जो है, ये जो मैंने जो डेटा जो बोला था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट है, पंद्रह दिन से तीन दिन से पंद्रह दिन तक आपको जहाँ भी हॉस्पिटल में रुकना पड़े, ठीक है, तो वहाँ पे अगर आपको पोस्ट सर्जरी या पोस्ट जिसके बोलते हैं हॉस्पिटलाइजेशन, जो ऑल एक्सपेंसेस डायग्नोस्टिक मेडिसिन ले लेके ट्रीटमेंट या खर्चा आपका सारा कुछ यही स्कीम में होगा आपका, ठीक है। Treat there is no restriction on the family size and genders, ठीक है। ये जो इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा, कोई भी हो कितना भी है, आप दस हो बीस हो पचास हो सौ या पाँच सौ तक फैमिली मेम्बर हो, सबको कवर करेगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे provide cashless health care service, ये आपका यहाँ पे बनता है डिजिटल इंडिया जो है यहाँ पे हाईलाइट करता है। तो यहाँ पे मैंने जो पहले बोला था आपको सर्विसेज क्या क्या होंगे वेलनेस सेंटर्स में, ये आप यहाँ पे ध्यान रखिए। Pregnancy care, maternal health services, neonatal and infant health services, child health. Neonatal हो गया आपका जो बर्थ होते हैं, न्यूली बॉर्न जो बेबीज़ होते हैं उनकी केयर सर्विस जो होती है हेल्थ सर्विस, वो आपका नियोनेटल हो गया। तो क्रॉनिकल कम्युनिकेबल डिजीज़ जिसमें आपके सभी डिजीज़ आएंगी, जो non communicable disease, manageable management of mental illness, dental care, eye care, और इसमें आएगा आपका ये जो ओल्ड एज में जो भी बीमारियां होती हैं वो आएगा, ठीक है। तो अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं इसमें तो जा सकते हैं इस वाले वेबसाइट पे, यहाँ मैंने दी है इसकी लिंक, जो आपको कुछ भी इस पर एलिजिबिलिटी अपनी देखनी हो, चेक करनी हो, वो इसमें आएगा। तो आप यहाँ पे एक ध्यान देखिए, जो मैंने फर्स्ट लेक्चर में वो इम्पोर्टेंट इसलिए था मैंने बोला था, जैसे आपका यहाँ पे है ये जो है ये कोर स्कीम है, ठीक है। कोर में क्या होता है, फंडिंग शेयर होती है सेंट्रल और स्टेट को। जैसे जनरल कैटेगरी जो मैंने आराम से जो समझाया है फर्स्ट लेक्चर में, वो आप देख लीजिए, वो आप फर्स्ट लेक्चर में देख सकते हैं। तो जनरल कैटेगरी स्टेट्स जो होती हैं उनमें सिक्सटी परसेंट फंडिंग जो है सेंट्रल प्रोवाइड करेगा, सिक्सटी परसेंट जो है, फोर्टी परसेंट जो है स्टेट करेगा। ये जनरल कैटेगरी जो स्पेशल स्टेट्स हैं जैसे नॉर्थ ईस्टर्न के सेवन सिस्टर्स प्लस सिक्किम और प्लस उसके हिमालयन थ्री स्टेट्स उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू एंड कश्मीर, वो कुल मिला के अलेवन स्टेट्स उनमें बनेगा। नाइन्टी परसेंट उनमें करेगा कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट, टेन परसेंट ओनली करना है पड़ता है स्टेट को, ठीक है। यहाँ पे अगर आप और एक ध्यान देंगे, जो भी यूनियन टेरिटरी है जो जिसका कंट्रोल सेंट्रल के हाथ में है और जिनका जो है लेजिस्लेशन नहीं है, उनका हंड्रेड परसेंट कौन करेगा, सेंट्रल करेगा फंडिंग। ये आप यहाँ ध्यान से रख ध्यान देंगे। अगर आप देखेंगे फर्स्ट लेक्चर उसमें मैंने ये पहले, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिजिबल कौन कौन है। यहाँ पे एक चीज़ है जो सेंसस है उसमें जो डेटा आपका दिया है, अगर आप उसमें हो, आपका नाम आपका है तो आप उसमें एलिजिबल हैं। हाउस होल्ड विदाउट शेल्टर, आपके जो भी हैं जो भी हैं आपके हाउस होल्ड जिनका मकान खुद का नहीं है वो भी है इसमें। जो आपके बोलते हैं आल्म्स में, आल्म्स में होंगे आपके यतीम खाना या अभी आश्रम होंगे, है ना, ऐसे ही हिंदू में जो आश्रम चल रहे हैं इंडिया में, तो उनमें जो भी रह रहे हैं वो भी इसमें एलिजिबल हैं। दो आपके सफाई वाले आएंगे, कबाड़ वाले जो भी वो कुछ आएंगे आपके वो आपके क्या बोलते हैं इनको, जो वो जो हैं तो वो भी आएंगे इसमें, ठीक है। तो प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स जो हैं वो भी आएंगे उसमें, जो आपके लीगल जो है रिलीज्ड बॉन्डेड लेबर जो है वो भी आएंगे इसमें। House hold with seven deprivation criteria वो तो आपको दी गई थी पहले ही, जैसे आपका हाउस होल्ड में चीज़ें अगर वो सब नहीं है, जैसे आपका हो गया ये कैम लैपटॉप या वगैरह वो सब, ये भी आते हैं इसमें, ठीक है। तो ये जो आपका यहाँ पे वन और लेस मोर कच्चा वॉल्स कच्चा रूफ, ठीक है। अगर आपका मकान है उसमें एक ही कमरा है, वो भी कच्चा मकान है, तो आप एलिजिबल हैं इसके लिए। अगर आपके कोई भी एडल्ट जो आ, जो हैं 18 से 59 की एज तक नहीं है आपके हाउस होल्ड में, तो आप भी एलिजिबल हैं। अगर फीमेल हेड करती हैं मकान को, उसके जो मकान में या हाउस जो है उसमें जो है मेल जो है हेड नहीं है, कोई भी मेल 25 से 60 के दरमियान नहीं है, 16 से 25 60 के दरमियान नहीं है, तो वो भी इसमें आएंगी। डिफरेंट एलिमेंट नो अदर जो डिफरेंट एबिलिटी जो हैं, जिन्हें स्पेशल एबिलिटी या आप फिजिकल डिसेबल बोलते हैं, वो भी इसमें है। आपके बन गए इसमें जो है बीपीएल भी आएगा इसमें, एसटी एससी भी आएगा। जिनके घर में कोई लिटरेट ना हो, जैसे आपका बन गया कोई भी पढ़ा लिखा नहीं हो घर में, पच्चीस से पच्चीस ईयर से आगे जो कोई भी पढ़ा लिखा ना हो वो भी इसमें आ सकते हैं। लैंडलेस हाउस होल्ड जो deriving major part of income from annual labours जो है लैंडलेस लेबर्स वो भी आएंगे इसमें। इसमें कौन नहीं आएगा, जो है अमीर वमीर नहीं आएंगे। जैसे आपके मोटर गाड़ी कोई भी घर में हो, वो चाहे तीन पहिए दो पहिए चार पहिए की हो, वो भी नहीं है। एग्रीकल्चर के लिए आपको कोई मशीन हो, जैसे ट्रैक्टर बनता है आपका, टिलर बनता है, कोई भी होगा, तो वो आपके वो इसमें एलिजिबल नहीं है। आपकी इनकम अगर दस हज़ार पर मंथ है तो आप नहीं है। एग्री अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट हैं, अगर आप नॉन एग्रीकल्चर एंटरप्राइज हैं, अगर आप के पास तीन जो हैं कमरे हैं अपने मकान के, उसके जो हैं वो भी पक्का मकान, वो भी आप नहीं है। लैंड जो आपके फाइव एकर्स ऑफ लैंड है तो आप एलिजिबल इसके लिए नहीं है। ये आप खाली उतना ज़्यादा नहीं समझिए, बस ध्यान दीजिए। दूसरी हम देखने वाले हैं mission indradhanush, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है जो चला है इंडिया में, तो ये जो है पूरे ग्लोब में चलता है। जैसे आपके जो है वैक्सीनेशन हो रही है अगेंस्ट सेवन डिजीज़, जो डिजीज़ हैं जो बच्चे को लग रहे हैं कम जन्म जन्म के बाद ही, ठीक है, जन्म से पहले भी और जन्म के बाद ही। यहाँ पे आप क्या हो गया, मीजल्स पोलियो का जो इरेडिकेट हुआ है इंडिया में हाल ही में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्यूबरकुलोसिस और वूपिंग कफ के लिए ये जो है ये वाला ये जो है वैक्सीन दिया जाता है टीबी के लिए, और डिप्थीरिया और हेपेटाइटिस बी का दिया जाता है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है इसके लिए। तो इसका जो है, जो मैंने बोला है ग्लोबली चल रहा है ये प्रोग्राम, ठीक है, तो इंडिया में भी चलाया गया है। इम्प्रूव वैक्सीनाइजेशन कवरेज, तो जो है इम्यूनाइजेशन कवरेज वो इसमें इंक्रूव होगा, ये ऑब्जेक्टिव है इसकी। क्वालिटी सर्विस इनकी जो सेल्फ सफिशिएंसी बढ़ेगी किन की, वैक्सीन प्रोडक्शन इन कंट्री, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग जो बनाएंगे इसको। तो एस्टैब्लिश्ड रिलायबल कोल्ड इक्विपमेंट्स जो एस्टैब्लिश होंगे उसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है सिस्टम मॉनिटरिंग एंड एवेल्युएशन बनेगी। जैसे आपका कोई भी बच्चा छूट गया जिसका कोई ये जो रह गया हो वैक्सीन, तो आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज सर्वेलेंस टीम जो नेटवर्क बनाएगी मॉनिटरिंग, वो देखेगी आपको और देखेगी किसी को मत रहा या घर घर फिर जाएंगे घर में जाकर वो उनको वैक्सीन दे सकते हैं, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है, उसमें ट्रेन भी कर सकते हैं हेल्थ पर्सन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है उतना ज़्यादा आपको याद रखना, बस खाली रखना है कि ये जो है फुल इम्यून, ये जो इंश्योर करता है फुल इम्यूनाइजेशन सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स या ये जो कवरेज बढ़ाता है किसकी, इसे की। फिर 2019 में ये इंटेंसिफाइड मिशन किया गया क्योंकि इसको और ज़्यादा इंटेंसिफाइड। यहाँ पे आप देख सकते हैं ईजिली mission indradhanush, जैसे आपके कलर्स ऑफ सैन रेनबो होते हैं वैसे ही immunity against seven childhood disease. Childhood disease होती हैं ये सब, जैसे ट्यूबरक्लोसिस हो गया आपका, diphtheria, tube, hepatitis B, polio, measles या वूफिंग कफ आ गया आपका, इनके टेटनस, इनके जो है टेटनस जो आपका बनता है, इनके जो है आपके वैक्सीन किए जाते हैं, जिसका, जिसको टीकाकरण भी बोलते हैं। जैसे आपके अमिताभ बच्चन आ रहे हैं टीवी पे या रेडियो में, वो टीकाकरण करवाने जो वो एड में बोलते हैं कि ज़रूरी करवाना है कुछ ऐसे, तो ये बनता है आपका टीकाकरण, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो है आपको याद रखने हैं, ये जो डिजीज़ हैं चाइल्डहुड डिजीज़, ये आपको याद रखने हैं किन किन का, ये जो सेवन है ये आपको इंपॉर्टेंट याद है, बस और रखना है क्या क्या है। फिर होगा इसका, इसके बाद जो स्कीम है वो है इंटरनेशनल वुमेन्स डे पे जो स्कीम लॉन्च की गई थी वो है मेंस्ट्रुअल, Menstrual hygiene जो स्कीम है वो, इसमें हाइजीन जो है इसमें और एजुकेट किया जाता है गर्ल्स को। तो ये जो है ये स्कीम सेंट्रल स्कीम है, यहाँ पे देख सकते हैं आप जो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड उसने डिफाइन किया है Menstrual hygiene मैनेजमेंट को, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है गर्ल्स के लिए। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो अगर जो इंडिया में है अभी जो हैं वो है in case of poor menstrual hygiene जो है, रिस्क ऑफ इन्फेक्शंस जैसे आपका हुआ है इंक्लूडिंग सेक्सुअल ट्रांसमिशन इन्फेक्शंस जो है वो बढ़ जाते हैं आपके, बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो हैं वो ज़्यादा होते हैं, यीस्ट इन्फेक्शन जो है वो भी बढ़ता है। जैसे आपका यूज़ जब करते हो सैनिटरी जो है नैपकिन्स के बजाय आप कुछ using unclean uh, rags leads to growth of unwanted bacterial that could lead the infection. ये जो है भारत में चल रही है मिशन, ये जो है स्कीम, तो इसमें क्या ज़्यादा रिस्क रहता है जब आप अनक्लीन रेग्स यूज़ करते हो तो ब्लड बॉर्न डिजीज़ जो होती हैं such as hepatitis B virus जो होगा, या serious illness like serious disease like immune deficiency जो आपका एच आई वी बनता है which causes ads, ठीक है, एच आई वी हो सकता है इससे, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट बनती हैं। तो इस स्कीम में इसके फीचर्स क्या हैं, अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं इस स्कीम के फीचर्स वो हैं फंड्स टू प्रोवाइड, जैसे आपका हुआ रूरल एरियाज़ में एडल्ट गर्ल्स को सब्सिडाइज रेट पे सैनिटरी नैपकिन्स, और ये जो है एजुकेट किया जाएगा मैनेजमेंट के लिए, ठीक है, हाइजीन मैनेजमेंट के लिए। तो इसमें इंक्रीज अवेयरनेस होगी, इम्प्रूविंग एक्सेस होगा, ठीक है, एक्सेस किन के लिए, नैपकिन्स के लिए, सैनिटरी नैपकिन्स के, इंश्योर सेफ डिस्पोजल। तो यहाँ पे आपका जो मेन है वर्कर्स वो है आशा, आशा यहाँ पे एंगेज हो जाएगी ग्राउंड लेवल पे, वो ही इसमें ज़्यादा। तो इसके बाद आता है यहाँ ये महापुरुष जिसने ये पैडमैन लाई थी मूवी, होप आपने देखी होगी, इसमें दिखाया गया है कि इंडिया में क्या हालत है इस जो मैनेजमेंट है हाइजीन, मेंस्ट्रुअल मैनेजमेंट हाइजीन की। तो रूरल एरिया में ये मूवी जो है ये रियल बेस्ड मूवी है, ये रियल इंसिडेंट मूवी है। यहाँ पे एक पैडमैन ऑफ इंडिया है जो रियल में है, वहाँ पे एक जो ये प्रोवाइड करता है पैड्स। तो आप अगर दे नहीं देखा है तो देखना बनता है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मूवी है, आप देख सकते हैं काफ़ी सारे अवार्ड्स भी मिले हैं इसमें इंडिया में। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो ब्रांड जो है हाइजीन अमंग एडल्ट्स एंड गर्ल्स जो है प्रमोट बेटर हेल्थ जो करता है, इसलिए napkins are being also sold to adolescent girls by ASHAs. ASHA घर जो हैं वो एक मैन वर्कर है जो मैंने बोला था, वो इसमें एंगेज होके जो सोल्ड करती हैं यही नैपकिन्स जो सब्सिडाइज रेट पे गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है इनको, तो वो जाके घर में जाके इन adults and girls rural area में देगा। तो एक डे भी मनाया गया है menstrual hygiene डे पे, 28 मई है ये। तो इसमें क्या है आपका जो है यहाँ पे देखिए सुविधा जो है ये जो एक है बायोडिग्रेडेबल जो बनाया है इन लोगों ने एक सैनिटरी नैपकिन, तो आप देख सकते हैं तो इसकी रेट जो है काफ़ी कम है क्योंकि ये जो है ढाई रुपये में बनेगा आपका एक पेड़, ठीक है। तो ये यहाँ आपके उड़ीसा गवर्नमेंट आती है, फिर उसकी पहल जो है खुशी खुशी है ये पहल। तो उसमें क्या है आपके छः से बारह तक जो भी क्लास की लड़कियां हैं उनको फ्री ये जो सैनिटरी पैड्स हैं फराहम किए गए थे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम चलाई थी इन लोगों ने। तो इसके बाद आएगा आपका PMSSY, ये है प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। इसके अंडर में आपको देखने होंगे दो एम है इसके, वो है setting up institution like AIIMS, ठीक है। All Indian Institute of Medical Science जो है नए नए और ज़्यादा कंट्री में हम इनाग्रेट करेंगे, ठीक है, और बनाने वाले हैं ये इस स्कीम के अंडर। 2003 में लॉन्च की गई थी, तब से अब तक 14 बन गए हैं एम्स, ठीक है। उतने से कम थे, फिर आज तक चौदह शायद हैं। तो उसके अलावा इसमें होगा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो है अपग्रेड किया जाएगा या इंस्टीट्यूशन ऐसी मेडिकल फील्ड में। तो ये कुछ ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं, इससे बेनिफिट क्या होगा, तो जॉब क्रिएशन होगी, मेडिकल टूरिज्म, जब आपका इंडिया में कंट्री में आपका हेल्थ केयर जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बढ़ जाएगा, आपकी जो हेल्थ जो है सिस्टम वो बढ़ जाएगा कंट्री में, तो जो मेडिकल टूरिज्म वो बढ़ जाएगा और इकोनॉमिक जो आपका फ़ायदा होगा, इकॉनमी को फ़ायदा होगा। रेफरल सिस्टम जो आपका बनता है, जैसे primary health centre, secondary health centre से प्राइमरी हेल्थ सेंटर से सेकेंडरी हेल्थ सेंटर, जब टेरिशरी हेल्थ सेंटर से वहाँ तक जब हम रेफ़र करते हैं किसी पेशेंट को, वो कम हो जाएगी, वो इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंट रीजन्स में जैसे आपका एम्बुलेंस है, किसी एम्बुलेंसेस हैं, जैसे आपके रीजन में कोई एम्स है, फिर जाके अगले रीजन में ये नहीं है, डिस्पैरिटीज़ जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी इससे। तो ये कुछ हैं जो नए बने हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप, कुछ उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, खाली बस याद रखना है क्या है क्या नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है जनानी सुरक्षा योजना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये जो है सेफ मदरहुड के लिए। यहाँ पे देखते हैं कैश मिलता है, असिस्टेंट मिलता है किनको, इन प्रेग्नेंट वुमेन्स को। क्यों मिलता है? Because every pregnant women deserve है केयर, ठीक है। जब केयर इनको होगा तभी केयर होगा बच्चों को। तो ये जो ये जो है स्कीम, इनकी इसकी जो मेन फीचर है वो है पुअर प्रेग्नेंट वुमेन को फोकस करना और वो स्टेट्स जिनमें लो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी मीन्स हॉस्पिटल में डिलीवरी होना। पहले जब अभी भी जब हिंदुस्तान में देखते हैं हम, इंडिया में रूरल एरियाज़ में अभी भी घर में ही होती थी ये जो है डिलीवरीज, तो काफ़ी अनसेफ होती थी वो। अब जब इंस्टीट्यूशन डिलीवरीज होंगी वो काफ़ी सेफ रहती हैं। तो ये ये आप ध्यान रखिए। यहाँ यहाँ पे देख सकते हैं आप इसका जो मेन जो है वो यहाँ पे एक है, यहाँ आपका ये देखिए इसका जो main to reduce maternal and neonatal mortality, ठीक है। मॉर्टेलिटी जो है वो इनकी डेथ होती है, जैसे आपके मैटरनल डेथ होती है या नियोनेटल न्यू बॉर्न बेबी की डेथ होती है, उसको रिड्यूस करने के लिए ये जो है इंस्टीट्यूशनल प्रमोटिंग इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी, ठीक है। उसके लिए सेफ जो डिलीवरी है वो प्रोवाइड करने के लिए चौदह सौ रुपये अगर आपके हॉस्पिटल में डिलीवरी होती है रूरल एरिया में मिल जाएंगी, हज़ार मिलेगा आपका जब आप अर्बन एरिया से हों। उसमें मिलेगा आपका आशा का, क्योंकि वो ख्याल रखती हैं उसको नौ महीने तक, कौन आशा समय समय से, सो उसको मिलेंगे 600, 400, 200, ये जो उसको डिलीवरी के हिसाब से मिलेंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ये जो मैंने अभी डिस्कस किया चौदह सौ हज़ार मिलेगा किसको, जो अर्बन है तो ये मिलेगा रूरल को। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप याद रख सकते हैं, ये इंस्टीट्यूशन डिलीवरी जो इस स्कीम से इंक्रीज हुई है वो है फोर्टी सेवन परसेंट था टू थाउजेंड सेवन एट में, ओवर सेवेंटी एट पॉइंट नाइन परसेंट है कब, सोलह में, ठीक है। ये काफ़ी सेफ डिलीवरी जो है simultaneously climb from fifty two percent to eighty one percent, तो आप देख सकते हैं काफ़ी इम्प्रूव हुआ है। ये जो ये स्कीम है काफ़ी इम्प्रूव करा है इसने, जो है इंस्टीट्यूशन डिलीवरी, डिलीवरी को प्रमोट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ये कुछ फैक्ट्स हैं, ये आप याद भी रख सकते हैं। खाली आपको यही याद रखना है कि किसको होता है, क्या क्या मिलता है इसमें आशा को, बस ये कुछ याद रखना है। इसके बाद हम देखते हैं वो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। इसमें क्या है, insurance scheme for health workers. ये तो जो हमारी अभी जो वॉर अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन है इंडिया में, तो उसके लिए जो ये कदम उठाई गई हैं, जो भी जो भी हेल्थ वर्कर हैं इन केस ऑफ एक्सीडेंटल जो लॉस है या उसमें जो जो भी है कोविड नाइन्टीन के द्वारा जो भी होगा, तो उसको जो है fifty lakh to ninety days for ninety days to twenty two point twelve lakh तो पब्लिक हेल्थ केयर जो है कम्युनिटी हेल्थ वर्कर के लिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो स्टेप है गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसमें क्या है, तो ये आप देख सकते हैं। और क्या क्या मिला है ये जो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ यहाँ पे जंग जो है अभी वॉर, तो उसमें क्या है पीएम किसान समिति, जैसे आपका यहाँ गरीब का जो पीएम किसान का वो छः हज़ार मिल रहे हैं अभी, जो लेबर ये जो किसानों को दो दो किस्त में वो मिलेगा आपको। जो ये आपका सिलेंडर मिल रहा है उज्ज्वला स्कीम, जो एलपीजी स्कीम आपको मोदी जी चला रहा है वो वो भी ठीक है, उसके भी अंडर आपका आ रहा है ये फ्री जो है इतने सिलेंडर्स। तो उसके बाद है ई पी एफ ओ जो प्रोविडेंट फंड होता है आपका, वो भी आप निकाल सकते हैं इस दौरान, ठीक है। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो है उसमें फूड सप्लाई जो आपको पहुंचा जी पहुंचा जाएगी, जैसे आपकी बीपीएल फैमिलीज़ या ए आई वाई फैमिलीज़ उनको मिल जाएगा फ्री जो है राशन मिल जाएगा, वो ऑलरेडी मिल चुका है इनको। तो ये है फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा आपका, जैसे आपके जनधन अकाउंट में फाइव हंड्रेड मिलेंगे आपके जो है वुमेन के अकाउंट को जनधन अकाउंट में। तो ये खाली हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कोविड नाइन्टीन के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जैसे ये Ayushmann Bharat स्कीम जो है कब लॉन्च की गई थी, जैसे मैंने बोला था वो 14 अप्रैल 2018 में, ठीक है। तो अपॉइंटेड क्या है इसका सी सी ओ ई कौन है, तो वो है आंसर डी इंदु भूषण, ठीक है। ये आपका याद रखना है इतना ही। जो इसका चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर भी हैं, ठीक है। तो Ayushmann Bharat जो है टारगेट कितनी फैमिलीज़ को करता है, जो मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट बोला था है, क्योंकि ये पूछा गया है अक्सर एग्जाम्स में। ये देखो आपको टेन करोड़ सेवेंटी फोर लैक्स जो फैमिली इसमें कवर होंगे, ठीक है, टेन करोड़ सेवेंटी फोर, ये आपका इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पे क्वेश्चन। तो यहाँ पे देख सकते हैं mission indradhanush जो लॉन्च किया गया था गा, गांधी जयंती पे, ठीक है। तो ये जो है नहीं किया गया था, ये इसका गलत है। It will fully immunize childrens by 2020, ये जो है ठीक है क्योंकि इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है तो ओनली टू आएगा इसका, ठीक है। तो इसमें जो है ये जब लॉन्च किया गया था तो दिसंबर टू ट्वेंटी फिफ्थ 2014 में जो गुड गवर्नेंस डे होता मनाते हैं हम यहाँ पे कंट्री में, तो वही उसका है। तो it aims to immunize all childrens against eight diseases, ये आपका दूसरा ये स्टेटमेंट ये वाला ये गलत है क्योंकि यहाँ पे सेवन कलर्स होते हैं रेनबो के और सेवन इम्यून जो डिजीज़ हैं उनको कवर करता है, ठीक है। ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत हुआ। तो सेकंड क्या है, it will achieve goal by two thousand जो है two thousand twenty five which above statement is ये। तो यहाँ पे है जो है ये भी गलत है क्योंकि टू यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी ये वाला जो है ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी दोनों जो गलत है, नन ऑफ the above आएगा इसका आंसर। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं इसमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनानी सुरक्षा जो योजना है उसके अंडर family welfare जो है ये किस लिए बनाई गई है। तो जैसे मैंने बोला था इसका जो मेन एम है वो है reducing maternal and neonatal mortality, जो इनकरेजिंग पीपल, तो जो ही पहला है यही आएगा इसका आंसर, ठीक है। तो नीति आयोग जो है लॉन्च जो programme initially transforming educational health sectors, उसका नाम क्या है, ये है सात सात प्रोग्राम जो है जिसका नाम था ये state government transforming education health sector system जो है ये प्रोग्राम किया था नीति आयोग ने लॉन्च। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चाइल्ड ट्रैफिकिंग या rescue childrens from persons trying to engage them in यहाँ पे सेक्सुअल ट्रेड और ये एंटी सोशल एक्टिविटीज़, यहाँ पे इसको नाम दिया गया था मुस्कान, ठीक है। ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था, ये मुस्कान है। India first health care and wellness centre under Ayushmann Bharat कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया था? वो है बीजापुर छत्तीसगढ़ में। ये कुछ इंपॉर्टेंट है। तो thank you जो आपने ये लेक्चर सीरीज़ देखी, जो ये लेक्चर आज का देखा। अगले लेक्चर में हम अलग से ministry और इतना सारा जो है इम्पोर्टेंट जो है वही डिस्कस करेंगे, इतना सारा डिटेल नहीं करेंगे, ठीक है। ये जो थी आज की इम्पोर्टेंट बहुत थी, इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो आप जो करिए शेयर और सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब करिए मेरी चैनल को, और हाँ जो है हम आगे भी आपके लिए ऐसी वीडियोस लाएंगे। Thank you.